नमस्कार, मैं हूं पार्थ और आज मैं आपको जहां लेकर आया हूं ये राजापुर है। राजापुर वही स्थान है जहां आ, कहा जाता है कि तुलसीदास, गोस्वामी तुलसीदास का जन्म हुआ था संवत पंद्रह सौ चौवन में। और ये राजापुर सूकर क्षेत्र आ, ये पड़ता है गोण्डा में, डिस्ट्रिक्ट गोण्डा है। लेकिन कई किदवंतियां हैं जो तुलसीदास को का जन्म बताती हैं कि आ, वो चित्रकूट में हुआ था, और कई किदवंतियां हैं जो जिनका जन्म बताती हैं कि राजापुर में हुआ था। राजापुर के उपलक्ष्य में कई साक्ष्य हैं जो आपको लगेगा कि नहीं ये राजापुर जन्मस्थान ही उनका है, क्योंकि जो रामचरितमानस की भाषा है वो अवधी है, और अवधी भाषा जो है वो इस पूरे क्षेत्र की है। यानी कि अगर तुलसीदास का जन्म स्थान हुआ रहता चित्रकूट तो उधर की भाषा बुंदेली है, तो यानी रामचरितमानस बुंदेली में लिखी गई रहती। और अगर एक और तर्क है इसके संदर्भ में कि उनके जो पिताजी थे आत्माराम, उनके नाम से आज भी यहाँ काफ़ी ज़मीन है। इसके संदर्भ में हम यहाँ के कुछ जो यहाँ के मूल निवासी हैं इन लोगों से जो इन लोगों से कुछ बात करते हैं। ये लोग बताएंगे कि अच्छा ये बताइए सर कि यहाँ पर उनके नाम से यानी कि आत्माराम जी के नाम से कितनी भूमि है लगभग?
अरे यहाँ पर उनके नाम से पंडित जी बताएंगे।
तीन साढ़े तीन सौ बीघा जमीन है।
अब आप सोच सकते हैं कि तीन साढ़े तीन सौ बीघा जमीन आज भी आत्माराम जी के नाम से है।
अभी तो बची है।
नौ एकड़ के एक प्लाट है पैंतालीस बीघा का।
नौ एकड़ का एक प्लाट है, पैंतालीस बीघे का।
एक प्लाट हाँ।
अच्छा
ये, ये बंधा के पास में किनारे है।
अच्छा, यहीं पे पकिनारे।
हाँ यहीं पे।
अच्छा, ये जो जमीन है ये भी उन्हीं के नाम, ये भी उन्हीं के नाम से।
हाँ ये भी उन्हीं के नाम ये भी उन्हीं के नाम से।
तो ये भी एक साक्ष्य है जो ये बताता है कि आज भी जब तुलसीदास के पिताजी के नाम से यहाँ पर जमीन है तो वहां पे जन्मस्थान का कोई प्रश्न ही नहीं था। और अगर रामचरितमानस अवधी में लिखी गई तो वहां जन्म का कोई प्रश्न ही नहीं था। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात कि उनका जो ननिहाल था वो बहराइच में था। तो बहराइच उस समय में चित्रकूट से बहराइच विवाह का कोई प्रश्न नहीं, औचित्य नहीं होता है, क्योंकि गोण्डा और बहराइच दो सटे हुए जिले हैं, तो इन दोनों में काफी समानता मिलती है, तो यहाँ पास में शादी होने की काफी संभावना है। तो ये भी बताता है कि यहाँ पे कुछ और बताइए यहाँ के तुलसीदास से संबंधित बातें। यहाँ से
ससुराल कहाँ थी वो तुलसीदास जी?
कचनापुर।
कतनापुर उनकी ससुराल थी। कतनापुर कहाँ है?
ये नदी के इस पार है सरजू के।
अच्छा, ये कतनापुर जहां उनकी ससुराल थी, यानी कि उनकी साथ शादी जो उनकी पत्नी थी रत्नावली, आपको याद होगा कि रत्नावली के ही प्रताड़ना से तुलसीदास ने फिर रामचरित मानस का की रचना आपको प्रारंभ किया। रत्नावली ने कहा था कि लाज ना आवत आपको दौरे ही आए साथ, धिक धिक ऐसे प्रेम को कहाँ कहूँ मैं नाथ, अस्थि चरम मम देह मम टापर ऐसी प्रीत, ऐसी जो हो श्री राम पे कह न हो भवभीत। तो इससे विह्वल होकर के उन्होंने रत्नावली के प्रेम को छोड़ा और भगवान श्री राम के प्रेम में लिप्त हुए और इस स्थान को छोड़कर वो चले गए। और उसके बाद काशी में जाकर मूलतः उन्होंने फिर रामचरितमानस की रचना की और कहा जाता है कि काशी में महादेव प्रकट होकर के खुद उस पर अपना हस्ताक्षर बनाते हैं। तो ये और भी बहुत सारी घटनाएं हैं, लेकिन मूल बात जो ये है कि तुलसीदास का जन्म स्थान कहाँ है। तुलसीदास का जन्म स्थान राजापुर सूकर क्षेत्र पसका है, जो कि गोण्डा डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ये सर्वविदित है, भले ही इस क्षेत्र का विकास न हुआ हो, ये उतना पॉपुलर न हुआ हो। तो अब आप यहाँ आइए, यहाँ के लोगों से मिलिए, वो खुद बताएंगे कि उनके पिताजी के नाम से कितनी भूमि है, उनकी ससुराल कहाँ है, उनका ननिहाल कहाँ है, ये सारी बातें यहाँ आगे क्लियर हो जाती हैं। तो हिंदी के विद्वानों से निवेदन और हिंदी को जानने वालों से निवेदन तथा अन्य बुद्धजनों से निवेदन कि वो इस क्षेत्र को भी उसी ऊंचाइयों पर पहुंचाएं और भगवान राम को जिन्होंने जीवित किया उसको जीवन दान दें और उसके संदर्भ में भी एक मंदिर का निर्माण हो। इन सारी बातों के साथ आप सारे लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।